Hey Tech Lovers, आपका स्वागत है mobilefunda में एक और नए HyperOS 2 theme के साथ, जहां आज की थीम उन यूजर्स के लिए होने वाली है जो अपने लॉक स्क्रीन को ज़्यादा कस्टमाइज़ करते हैं। तो अगर आप भी लॉक स्क्रीन कस्टमाइज़ करना पसंद करते हैं तो आपको इस थीम को ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपसे मिस ना हो। वैसे दोस्तों, अगर आप अपने करंट कस्टमाइजेशन से बोर हो चुके हैं और कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो ऊपर कार्ड में एक HyperOS 2 customization की वीडियो मिलेगी, उसे ज़रूर चेकआउट करें। अब आते हैं आज के इस new HyperOS 2 theme की ओर, जहां सबसे पहले चलते हैं इस थीम के लॉक स्क्रीन के तरफ। तो यह हमें कुछ इस लेआउट में देखने को मिलेगा। वहीं इस लॉक स्क्रीन के फीचर्स की बात करें तो जैसे ही स्क्रीन के बॉटम पे डबल टैप करेंगे तो यहाँ पे हमें कुछ कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जिसमें सबसे पहला है वॉलपेपर, जहाँ पे हमें कुछ डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे। प्लस आप यहाँ पे कोई भी एक पर्टिकुलर वॉलपेपर या फिर फोल्डर वॉलपेपर्स भी यूज़ कर सकते हैं, जिसे आप कस्टमाइज सेटिंग पे जाके अप्लाई कर पाएंगे। दूसरी है क्लॉक के फॉर्मेट्स, जहाँ पे हमें काफ़ी सारे फॉर्मेट्स देखने को मिलेंगे, जिसे आप इस एरो पे टैप करके चेंज कर सकते हैं। वहीं इस क्लॉक के कलर को भी चेंज कर पाएंगे, जिसे आप इस कस्टमाइज टैब पे टैप करके चेंज कर सकते हैं, कुछ इस तरह। साथ में हमें कुछ यहाँ पे और फीचर्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि डायनामिक आइलैंड, जहाँ पे हमें काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। दूसरा है वॉलपेपर का डेप्थ इफेक्ट, जिसे आप यहाँ से ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। वहीं तीसरी, आप इस अपर वॉलपेपर के साइज को इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर पाएंगे, कुछ इस तरह। बाकी आपको इस लॉक स्क्रीन में अपना कस्टमाइज वॉलपेपर यूज़ करना है तो उसके लिए आपको जाना होगा इसके कस्टमाइज सेटिंग में, फिर नीचे की ओर आना है तो आपको यहाँ पे वॉलपेपर रिलेटेड सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें पहला है अपर लेयर वॉलपेपर, मीन्स के आपको यहाँ पे विदाउट बैकग्राउंड वाली पिक को सेलेक्ट करना है, जिसे हम PNG भी कहते हैं। वहीं सेकेंड बॉटम लेयर में आपको नॉर्मल पिक यानी कि JPG वाली पिक को सेलेक्ट करना है। बट उससे पहले आपको नीचे जो बाय डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर टाइप का ऑप्शन है उसे टैप करके इंसर्ट वॉलपेपर पे सेलेक्ट करना होगा, तभी जाके आप कस्टमाइज वॉलपेपर यूज़ कर पाएंगे।
वहीं सबसे बड़ी बात कि आप इस फीचर को तभी यूज़ कर पाएंगे जब आप इसमें पासवर्ड इनपुट करेंगे, और वो कैसे और क्या है वो आपको इस वीडियो के एंड में पता चलेगा। नेक्स्ट चलते हैं इस थीम के होम स्क्रीन के तरफ, तो वो हमें कुछ इस लेआउट में देखने को मिलेगा, जहां पे टॉप में हमें वही सेम स्टॉक क्लॉक विजिट देखने को मिलेगी। वहीं इस थीम के आइकन्स की बात करें तो वो हमें कुछ इस डिज़ाइन में देखने को मिलेंगे, हालांकि इनमें हमें कोई भी एनिमेशन देखने को नहीं मिलते हैं। वहीं इस थीम के control centre, volume control layout और सेटिंग मेनू हमें एज it is ही देखने को मिलेंगे, जैसे कि हमें स्टॉक थीम में देखने को मिलते हैं। मगर अब फंडा ये है कि ये कौन सा थीम है। तो इस थीम को यूज़ करने के लिए आपको जो थीम डाउनलोड करना है वो है कलर मिक्स। वहीं इसके फीचर्स को यूज़ करने के लिए आपको जाना होगा कस्टमाइज थीम पे, फिर लॉक स्क्रीन स्टाइल, फिर ये कस्टमाइज आइकन पे टैप करना है। तो आपको यहाँ पे पासवर्ड इनपुट करने के लिए एक ऑप्शन मिलेगा, उस पे टैप करना है और टाइप करना है फैन हो, जो के सारे कैपिटल लेटर्स में होंगे। उसके बाद आप इसके सारे फीचर्स को यूज़ कर पाएंगे। वैसे आपको इस थीम की लिंक नीचे कमेंट्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। तो फिर ये थी आज की न्यू HyperOS 2 theme. उम्मीद करता हूं कि आपको ये थीम अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इसी तरह के इंटरेस्टिंग थीम्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।